kartik aaryan और kiyara_adwani की फिल्म satyaprem ki katha अगर देखने का प्लान बना रहे हो तो पहले जान लो कैसी है मूवी। जब मैंने इस मूवी का ट्रेलर देखा था तो बिल्कुल भी मैंने ये एक्सपेक्ट नहीं किया था कि ये मूवी सोशल मैसेज पे बेस्ड होगी। मैं बस एक रोमांटिक लव स्टोरी समझ के ही मूवी देखने गया था, लेकिन मेकर्स ने मूवी की थीम को सोशल मैसेज पे रखा है। आपको याद होगा अल्लू अर्जुन की मूवी अला वैकुंठपुरमल्लू, जिसमें एक डायलॉग था कि अगर लड़की ना बोलती है तो उसका मतलब ना होता है। kartik aaryan की इस मूवी ने इस डायलॉग को सही तरीके से पूरे मूवी में दिखाया है और साथ ही ये बताया है कि रेप लड़की के छोटे कपड़े पहनने की वजह से नहीं होता है, बल्कि लोगों की छोटी सोच की वजह से होता है, जिसके लिए मेकर्स की तारीफ तो बनती है। मूवी की कहानी है सत्तू यानी सत्य प्रेम की, जो कि लॉ की पढ़ाई में फेल हो गया है और उसके घर वाले उसकी शादी करवाना चाहते हैं। कथा एक अमीर घर की लड़की है जिसके बॉयफ्रेंड ने उसे धोखा दे दिया है, जिसके बाद सत्य प्रेम को कथा से प्यार हो जाता है और बिना कथा की मर्जी से दोनों की शादी करवा दी जाती है। लेकिन इसके बाद खुलता है एक ऐसा राज जो दोनों की जिंदगी को हिला के रख देता है। इस राज को जानने के लिए आपको मूवी देखनी होगी। kartik aaryan ने मूवी में सॉलिड परफॉर्मेंस दी है। नो डाउट ये बंदा आने वाले समय में सुपरस्टार बनने वाला है, चाहे वो एक्टिंग हो, डायलॉग हो या फिर मूवी में बोले गए कुछ गुजराती बोली, हर काम को बढ़िया तरीके से निभाया है कार्तिक ने। कियारा ने भी कथा के रोल को पूरी तरीके से जस्टिफाई किया है। उनका स्क्रीन प्रेजेंस देख के अच्छा लगता है। कार्तिक के मम्मी पापा के रोल में गजराज राव और सुप्रिया पाठक ने भी अपना काम बढ़िया तरीके से किया है। हालांकि उनका किरदार छोटा है लेकिन दमदार है। तारीफ करनी होगी मूवी के डायरेक्टर समीर विध्वंस की, जिन्होंने कहानी को सही तरीके से ऑडियंस के सामने रखा है। सिर्फ दो लोगों के प्यार पर फोकस न करके एक सोशल मैसेज जिसका समाज पे क्या असर पड़ता है ये दिखाया है। साथ ही आप इसे नॉर्मल लव स्टोरी मत समझिएगा। जब जब आप इसे समझने की कोशिश करोगे कि आगे क्या होने वाला है, तभी डायरेक्टर आपकी सोच से एक कदम आगे निकल जाएगा। इस मूवी को आप अपने परिवार के साथ देख सकते हैं बिना किसी दिक्कत के। मेरी तरफ से इस मूवी को पाँच में से चार स्टार। बाकी आपकी क्या राय comment में बताना मत भूलना। वीडियो पसंद आई तो बिना लाइक और सब्सक्राइब किए मत जाना। मिलते हैं एक और नई वीडियो में। धन्यवाद।